हेलो ऑल, वेलकम है आप सबका। आज हम देखेंगे GOALSEEK कैसे यूज करते हैं LibreOffice के अंदर। तो बगैर देर कर चलते हैं। यहाँ पर हमारे पास एक केस है जिसमें हमारे पास cost price, selling price, profit और हमें निकालना है रुपीस में, अमाउंट में और प्रॉफिट में। तो ये बहुत सिंपल सा है। GOALSEEK का बेसिकली यूज होता है जब हम किसी फॉर्मूले में कुछ गोल अचीव करना चाहते हैं, इनपुट्स हमें एग्जैक्टली नहीं पता होते हैं या चेंज करके देखना चाहते हैं, तो उसके लिए हम कई बार GOALSEEK का यूज करते हैं। यहाँ पर अगर हम सपोज करें एक मोबाइल परचेज करते हैं, उसकी कॉस्ट प्राइस हमने ली है 15,000 और उसको हम सेल कर देते हैं 15,950 में। तो हमारे पास प्रॉफिट निकालने के लिए बहुत सिंपल सा फॉर्मूला है, सेलिंग प्राइस माइनस में कॉस्ट प्राइस। वेरी गुड, 950 का प्रॉफिट हुआ है हमें। और अगर हम प्रॉफिट का परसेंटेज निकालना चाहते हैं तो उसके लिए हम प्रॉफिट का जो अमाउंट है उसको डिवाइड करेंगे हम, सॉरी, हाँ, डिवाइड करेंगे हम अपने कॉस्ट प्राइस से और उसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम 100 से। तो ऐसे हमारे पास टोटल प्रॉफिट परसेंटेज में निकल जाएगा कि हमें कितने परसेंट का प्रॉफिट हुआ है, 6.3% का प्रॉफिट है हमें। तो यहाँ पर अब हमारे पास दो फॉर्मूले हमने लगाए हैं, एक प्रॉफिट अमाउंट का और एक प्रॉफिट परसेंटेज का। तो अब सिचुएशन ये है कि मैं चाहता हूँ कि मेरे पास जो प्रॉफिट परसेंटेज है वो 6% की जगह 12% आना चाहिए, तो मुझे उसमें सेलिंग प्राइस कितना चेंज करना पड़ेगा अगर मैं ये चेक करना चाहता हूँ तो उसके लिए हम GOALSEEK यूज कर सकते हैं। कैसे करेंगे? तो उसके लिए हम टूल में जाएँगे और यहाँ हमारे पास है ऑप्शन GOALSEEK। तो हमने पहले ही प्रॉफिट को सिलेक्ट किया हुआ था, अगर नहीं कर किया हुआ था तो हम फॉर्मूला सेल जो ये आ रहा है यहाँ पर से इसको सेलेक्ट कर लेंगे। तो हमारे पास जहाँ प्रॉफिट है, जहाँ फॉर्मूला लगाया हमने उस सेल को सिलेक्ट करेंगे। दूसरी पूछ रहा है टारगेट वैल्यू कितनी है उसकी, हम कितनी चाहते हैं, हमें यहाँ पर इस सेल की वैल्यू 12% चाहिए। तो 12% प्रॉफिट चाहिए वेरिएबल इन वेरिएबल सेल, यानी किस वैल्यू में चेंज होना चाहिए। तो ये नॉन फॉर्मूला वाली हो सकती है, ये आपका सेलिंग प्राइस, ये कॉस्ट प्राइस, या तो मुझे कॉस्ट प्राइस चेंज करना पड़ेगा या selling price. Usually cost price जो है वो चेंज नहीं कर सकते, हम अपनी सेलिंग प्राइस चेंज करेंगे। तो यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे सेलिंग प्राइस वाला सेल और ओके कर देंगे इसको। जैसे ही हम यहाँ पर ओके पर क्लिक करेंगे ये हमें बताएगा कि GOALSEEK ने जो है आपका ये अमाउंट रिजल्ट जनरेट किया है 16,800। क्या आप इसको अप्लाई करना चाहते हैं सेल में? हम इसको अप्लाई करना चाहते हैं तो यस कर देंगे। ये हमारे पास गोल अचीव हो गया, 12% प्रॉफिट आ गया, हमने चेंज कर दी सेलिंग प्राइस 16,800 में। अब हम यहाँ इसको जो है हमने सिंपली प्रॉफिट अमाउंट पे लगाया था, अगर हम प्रॉफिट परसेंटेज पे लगाया था, अगर हम प्रॉफिट अमाउंट पे लगाना चाहते हैं तो हम सिंपली इस पे भी लगा सकते हैं। टूल में जाएँगे, GOALSEEK, मेरा जो प्रॉफिट है वो 1800 का है, मैं चाहता हूँ 2500 का मेरे पास आए प्रॉफिट, तो मैं किस उस पर इसको प्राइस पर जो है सेल करूँगा। तो उसके लिए मैं यहाँ से वेरिएबल सेल वैल्यू, ये सिंपल है, आप डायरेक्टली भी कैलकुलेट कर सकते हैं, बट मैं आपको यूज का करने का तरीका बता रहा हूँ। ओके करेंगे, ये आपका आ गया वैल्यू, नहीं जो आपकी सेलिंग प्राइस है वो 17,500 है।
तो उसमें टोटल प्रॉफिट भी आ गया। तो ये सिंपल भी फॉर्मूला हो सकता है आपका, कोई कॉम्प्लेक्स फॉर्मूला भी हो सकता है जब आप गोल सीक को यूज़ कर सकते हैं। एक अगर एग्जांपल लेते हैं, सपोज़ कीजिए आप आप कहीं इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उसमें आपके पास प्रिंसिपल अमाउंट है आपका कुछ और रेट ऑफ़ इंटरेस्ट है वहाँ पर जो आपको मिल रहा है और कितने टाइम के लिए आपको अप्लाई करना, उसको जो है उसमें इन्वेस्ट करना पड़ेगा। तो अगर आप निकालना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास जो इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट का जो फॉर्मूला होता है या हम सिंपल इंटरेस्ट कह लें तो उसका फॉर्मूला होता है हमारे पास से मेरे पास मैंने एक लाख बीस हज़ार के अराउंड कोई अमाउंट इन्वेस्ट किया है और रेट ऑफ़ इंटरेस्ट वहाँ जो मुझे मिल रहा है वो 2.5 परसेंट का है और मैं फ़िलहाल उसको वन ईयर के लिए जो है इन्वेस्ट कर रहा हूँ। तो इंटरेस्ट कैसे निकालेंगे इसके लिए? इसके लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है प्रिंसिपल अमाउंट इंटू में रेट ऑफ़ इंटरेस्ट इंटू में time period and divide by hundred. ये हमारे पास सिंपल फार्मूला होता है, ये सिंपल फार्मूला लगाया, ये हमारे पास इंटरेस्ट आ गया कि अगर हम एक लाख बीस हज़ार रुपए टू पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से इन्वेस्ट करते हैं कहीं पर तो हमारे पास एक साल के लिए तो हमें उसमें थ्री थाउज़ेंड का प्रॉफिट आएगा। तो यहाँ पर अब मैं इस प्रॉफिट को थ्री थाउज़ेंड से फाइव थाउज़ेंड करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि उसके लिए मुझे कितना प्रिंसिपल अमाउंट लगाना पड़ेगा, तो उसके लिए हम यहाँ गोल सीक लगा सकते हैं। तो सिंपली हम टूल में जाएँगे, गोल सीक में मेरे पास फार्मूला सेल वैल्यू मैंने पहले सेलेक्ट कर ली थी, जो मेरा सिंपल इंटरेस्ट वाली थी। टारगेट वैल्यू जो मुझे इसकी अचीव करनी है वो फाइव थाउज़ेंड अचीव करनी है, मैं फाइव थाउज़ेंड लिख दूँगा। और वेरिएबल सेल वैल्यू मैं किसमें चेंज करना चाहता हूँ, मैं किसी में भी चेंज कर सकता हूँ, डिपेंड करता है कि मेरे पास क्या पावर्स है। मैं रेट ऑफ़ इंटरेस्ट मेरे पास चेंज करने का ऑप्शन है कि इतने रेट ऑफ़ इंटरेस्ट मिलेगा तो मैं चेंज कर सकता हूँ, बट अदरवाइज मैं यहाँ लेके चल रहा हूँ कि मैं प्रिंसिपल अमाउंट चेंज कर सकता हूँ, मेरे हाथ में ये है। तो मैं इसको वन जो है आपकी सेल को सिलेक्ट कर लेंगे वेरिएबल सेल वैल्यू के तौर पे और ओके करेंगे तो यहाँ पर आपके पास वैल्यू चेंज होकर आ गई, ये टू लाख के अराउंड वैल्यू आ गई। कि अगर हम टू लाख रुपीज जो है वो टू पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से एक साल के लिए इन्वेस्ट करेंगे तो हमें फाइव थाउज़ेंड इंटरेस्ट मिलेगा। तो ये आप इस तरीके से गोल सीक को अप्लाई कर सकते हैं किसी भी फॉर्मूला के ऊपर, बट इसमें ध्यान रखना है कि पहले जो आर्ग्यूमेंट है उसके अंदर हम कोई फॉर्मूला वैल्यू देंगे और जिनके ऊपर वो अप्लाई किया है उसकी क्या वैल्यू चेंज करनी है और किस तरीके से निकालना है वो हम यहाँ से चूज कर सकते हैं। तो बहुत सिंपल सा आप इसको अप्लाई करके देखिए, कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। और, और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए, चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you very much.